नमस्ते दोस्तों, ओल्ड IS गोल्ड में आपका स्वागत। सबसे पहले आज दीपावली का ये पर्व आपको सभी को, मेरे देश के जो मेरे चाहने वाले हैं और विदेशों में जो मेरे को चाहते हैं, उन सबको सह परिवार, उनके मित्र जनों सहित मैं ढेर सारी हार्दिक शुभकामनाएँ देता हूँ। और जितना सहयोग किया है, बहुत सहयोग किया है, और आगे भी इसी तरह आपका सहयोग मिलता रहेगा तो मैं आगे बढ़ता रहूँगा। तो आज दीपावली के दिन देखो, मैं कुछ घरेलू टिप्स आपको दे रहा हूँ जो सेक्स पावर बढ़ाने के अंदर। एक बात बताता हूँ, बुरा नहीं मानना मेरी बात का, कि मेरे को दो तीन व्हाट्सएप में कहा कि आप अधिकतर सेक्स के ऊपर ही कहते हैं, तो मैंने उनको जवाब दिया। अब आप बताइएगा कमेंट्स में कि मेरा जवाब सही है या गलत है। मैंने उनको जवाब दिया कि देखो, संसार के अंदर एक सेक्स है जो इंसान को इंसान से बांधे रखता है। इसके अलावा ऐसी कोई चीज नहीं जो इंसान को इंसान से बांध के रखे। बांधने का मतलब ये कि जैसे आपने शादी की और आपकी पत्नी आई, अगर आपका सेक्स सही है तो वो पत्नी आपकी है, आपका हर कहा मानेगी, आपकी सेवा करेगी, आपके पांव दबाएगी, आपको सब कुछ देगी, यहां तक कि आपके लिए जान तक भी दे देगी। लेकिन अगर आपके अंदर सेक्स क्षमता खत्म हो गई है तो देखो, सौ में दस पांच का मैं नहीं कहता, अधिकतर जो आधुनिक लड़कियां हैं प्राय वो कह देती है कि या तो अपना इलाज करो या हम चले, और चली जाती हैं। अरे जो अपने पूरे कुटुंब को छोड़ के, भाई बंधों को छोड़ के अकेली औरत आपके पास आती है, बारह बारह महीना दो दो साल तक रहती है, अपने माँ बाप की तरफ नहीं जाती, उनकी याद आती है। लेकिन वो सारी यादें जो उसको आती है वो इस सेक्स के आनंद के अंदर इसलिए सेक्स ही सबसे बड़ी ऊंची चीज है, इसको गलत अर्थों में न लें। हाँ, अब मैं आपको बताता हूँ सेक्स की कुछ नुस्खे। इस भागदौड़ और तनाव भरी जिंदगी, अनियमित अनहेल्दी भोजन के कारण पुरुषों में कमजोरी की समस्या आजकल आम है। नपुंसकता, स्वप्न दोष, धातु दोष आदि ऐसी समस्याएं हैं जो वैवाहिक जीवन को बहुत अधिक प्रभावित करती है। असंयमित खान पान या शरीर में पोषक तत्वों की कमी के कारण या अन्य गलत आदतों से पुरुषों को दुर्बलता या कमजोरी की परेशानी होने लगती है। आज मैं आपको ये बताता हूँ घरेलू प्रयोग जो आप इस बीमारी से बहुत जल्दी छुटकारा पा जाएंगे। नंबर वन, देखो आप ये मत कहना कि एक ही बात बताता है, एक बात नहीं है, आपने कभी इसके ऊपर गौर नहीं किया। नंबर वन, आंवला। आंवला दो चम्मच इसका रस निकाल के और एक छोटा चम्मच आंवले का पाउडर उसमें मिला करके और थोड़ा शहद मिला करके आप सुबह और शाम को चाटिए। आप पाँच सात दिन में कोई रिजल्ट ना देखे, इसको दो महीना लीजिए, आपको लाल सुर्ख कर देगा और आपके अंदर कहीं कोई कमी नहीं रहेगी। एक और मैं इसी नुस्खे के साथ जो मैं बताता हूं आपको, आप 200 ग्राम आंवले का पाउडर लीजिए, 100 ग्राम आंवले का पाउडर ले लें, 100 ग्राम बढ़िया आंवले आए, उनको उबाल करके घर में सुखाएं और उनका पाउडर बनाएं, 100 ग्राम आंवले का पाउडर। और 100 ग्राम ही अच्छी से अच्छी हल्दी बाजार से साबुत लाके उनको कूट पीट के और अपने ग्राइंडर में पाउडर तैयार करके 100 ग्राम हल्दी का पाउडर, 100 ग्राम आंवला हो गया, 100 ग्राम हल्दी का पाउडर हो गया, 200 ग्राम। उसके अंदर 15 ग्राम शिलाजीत डालें और 3 ग्राम मनमंत रस और 3 ग्राम पुष्प धनवा रस, इन सबको मिला करके कूट पीट करके और अलग रख दें। अब इसके अंदर आप जो डायबिटिक पेशेंट हैं वो न डालें मिश्री, और जो बिना डायबिटीज वाले हैं वो उसके अंदर 100 ग्राम लगभग मिश्री का पाउडर डाल दें और एक जाई करके और एक उसमें भर के रख लें और एक चम्मच चाय का ये डाल दें आप। चाय का चम्मच तो आपने देखा ही है, ये ये देख लीजिए, ज़्यादा बड़ा चमचा ना ले, ये चाय का चम्मच, ये यूँ भरा, ऊपर तक आए कोई बात नहीं, नीचे तक रहे कोई बात नहीं, ये डाला। गाय का दूध अमृत के तुल्य होता है। देखो, मैं हर बार गाय के दूध की क्यों करता हूँ सिफारिश, इसको बताने की जरूरत नहीं, लेकिन अगर आपको गाय का दूध जहाँ उपलब्ध नहीं है, मैं जानता हूँ एक बहुत बड़ी दिक्कत है, तो वो लोग गुनगुने पानी का सहारा लें। यह सर्दी का मौसम है, ये मौसम जो भी हो, गुनगुने पानी से, गुनगुने पानी के अंदर गाय के दूध के समान ही गुण होते हैं। सुबह लेवें नाश्ते के बाद इस चूर्ण को और रात को लेवें। ये अनुभूत नुस्खा मैं आपको दे रहा हूँ, बाकी और तो दूंगा ना तो वो तो आप यूं मान के चलिए कि गिफ्ट है, खास नुस्खा ये है। तो इसको 18 साल से लेके 80 साल तक की आयु का कोई भी आदमी इस नुस्खे को दो महीना यानी कि 41 से 61 दिन, सर्दियों के अंदर दो महीना और जो मौसम होता है डेढ़ महीना ले लें, इसको सेवन करें। और जो सामर्थ्यवान है वो दूध के ऊपर दो तीन दाने केसर के डाल दें, आप लाल सुर्ख हो जाएंगे और आपका टाइमिंग आधी घंटे का पक्का होगा जो एक इंसान का टाइमिंग होता है। ये जो दिखाते हैं दो दो घंटा तीन तीन घंटा, अरे ऐसे ऐसे लिखते हैं कि मेरे को ऐसा मर्द चाहिए जो सारी रात मेरी प्यास बुझाए, मेरे को चार इंच का मोटाई वाला लिंग चाहिए। तो इस तरह की जो भ्रामक बातें हैं इन पे अपना दिमाग बिल्कुल न लगावें। बस आदमी का सेक्स का टाइम सबसे अच्छा टाइम 18 साल से लेके 80 साल तक, आधी घंटे से ज़्यादा नहीं होता। वो एक अलग बात होती है कि लड़की 25 साल की, 20 साल की, लड़का उसकी हम उम्र, और दोनों हष्ट पुष्ट और उनकी शादी होती है तो वो 10-20 दिन 2-3 दफ़ा सेक्स पौन घंटे तक कर सकते हैं, वो एक अलग बात हुई। बाकी जो एवरेज आता है आधी घंटा अगर किसी आदमी को सेक्स में टाइम लगता है तो वो बहुत है।
और जो हाई ब्लड प्रेशर के रोगी हैं और जो दमा के रोगी हैं और जो हार्ट के रोगी हैं और जो अन्य नाजुक अंग के रोगी हैं, उनका सेक्स का टाइम पंद्रह मिनट बहुत है। इससे ज़्यादा वो कोई ऐसी गलत दवा ना खाएँ टाइमिंग बढ़ाने की, नहीं तो ब्लास्ट तो हो जाएँगे। हाँ, अब मैं आपको ये जो नुस्खा है वो मैं बता रहा हूँ, आंवले का बता दिया मैंने। अब जो दूसरा नुस्खा है आंवले का, अगर ये नहीं कर सकते हैं तो मुरब्बा आंवले का एक पीस और एक एप्पल ये सुबह खा के और एक दो ऊपर लौंग चबा के और मिश्री मिला हुआ दूध पिया, इससे भी आपका टाइमिंग बढ़ेगा। इसके अलावा जो पीपल होती है, पीपली जिसको बोलते हैं, उसको पीपर भी बोलते हैं, छोटी पीपर, जो अपने मसालों में काम आती है, भूख बढ़ाने वाली है, बुखार को भगाने वाली है। तो आप सौंठ और सेमल का गोंद, सौंठ चार ग्राम और सेमल का गोंद दो ग्राम, अकरकरा अट्ठाईस ग्राम, पीपल यानी कि पीपर तीस ग्राम, काले तिल अंदाज से, इनको मिला के कूट पीट के इनका चूर्ण बना लें। और रात को सोते समय आधा चम्मच चूर्ण लेकर ऊपर एक गिलास गुनगुना गर्म दूध पिए। ये रामबाण औषधि शरीर की कमजोरी को दूर करती है और सेक्स शक्ति को बढ़ाती है। अगला जो प्रयोग घरेलू, अजवाइन सौ ग्राम, सफेद प्याज के रस में अजवाइन सौ ग्राम अजवाइन को सफेद प्याज का रस निकाल के भिगो करके सुखा लें। सौ ग्राम अजवाइन को सफेद प्याज का रस इतना निकालें कि वो उसमें भीग जाए, उसके बाद उसको सूखा करके रखें और सूखने के बाद उसे फिर इसी तरह प्याज के रस में गीला करके सुखाएं। इस तरह आपको ये पांच बार करना है और फिर उसका पाउडर बना के बोतल में रख लें। आधा चम्मच इसके अंदर आधी मिश्री मिला करके आधा चम्मच सुबह, आधा चम्मच रात को खा के ऊपर दूध पिएं। गुनगुना दूध, एक ज़्यादा अधिक गर्म दूध नहीं पीना चाहिए। ये एक महीना का प्रयोग। इसके दौरान संभोग बिल्कुल न करें। ये सेक्स क्षमता को बढ़ाने वाला सबसे अच्छा उपाय है। 100 ग्राम अजवाइन को सफ़ेद प्याज के रस में भिगोकर सुखो करके, और ये दवाई घरेलू बनानी बहुत अच्छी है, बहुत सरल है और आपके पैसे 100 ग्राम अजवाइन के ही लगेंगे, थोड़ी मिश्री, बाकी प्याज का रस आप इजीली घर पे निकाल सकते हैं। इस नुस्खे को एक डेढ़ महीना आप कर सकते हैं। इसके अलावा अगला जो घरेलू नुस्खा है, चार पांच छुआरे, दो तीन काजू और दो बादाम, पांच छुआरे और तीन काजू और दो बादाम, इनको 300 ग्राम दूध में खूब अच्छी तरह उबाल कर पकाकर दो चम्मच मिश्री मिलाकर रोजाना रात को सोते समय लेने से सेक्स पावर बढ़ी रहती है। इससे यौन इच्छा और काम करने की शक्ति बढ़ती है। अगला जो नुस्खा घरेलू, गाजर एक किलो, चीनी 400 ग्राम, खोआ 250 ग्राम, दूध 500 ग्राम, कद्दूकस किया हुआ नारियल 10 ग्राम, किशमिश 10 ग्राम, बारीक काटे हुए काजू 10 ग्राम या 15 ग्राम और एक चांदी का वर्क की गड्डी और चार चम्मच देसी घी। इनको लेके गाजर को कद्दूकस करके कढ़ाई में डालकर पकाएं। पानी के सूख जाने पर इसमें दूध और खोआ और चीनी डाल दें। इसे आप चम्मच से हिलाते रहें। जब ये सारा मिश्रण गाढ़ा होने को हो तो इसमें नारियल, किशमिश, बादाम और काजू डाल दें। जब ये गाढ़ा हो जाए तो थाली में देसी घी लगाकर हलवे को थाली पर निकालें और ऊपर से चांदी का वर्क लगाएं। इस हलवे को चार चार चम्मच सुबह और शाम को खाकर ऊपर गाय का दूध पीने से ये लिखते हैं कि ये वीर्य शक्ति बढ़ाकर शरीर को मजबूत बनाता है। कितना अच्छा नुस्खा है। एक तरह से अपन इस मौसम में गाजर का हलवा खाते हैं तो ये करीब करीब उसका रूप है। इससे सेक्स की ताकत भी बढ़ती है। अगला जो उपाय है आपको मालूम है, इमली के बीज, उनका नुस्खा आपको मालूम है। इनको पानी में, दूध में वो करके छिलके हटा करके उसका पाउडर डाल के मिश्री मिला के सुबह शाम लेना। अगला नुस्खा, कौंच का बीज 100 ग्राम, 100 ग्राम ताल मखाना, इनको कूट पीट के चूरन बनावें, इसमें 200 ग्राम मिश्री मिला लें। हल्के गर्म दूध में आधा चम्मच चूरन मिलाकर रोजाना इसको पीने से वीर्य गाढ़ा होता है और नामर्दी दूर होती है। अगला जो नुस्खा है, चोप चीनी 100 ग्राम, ताल मखाने के बीज 100 ग्राम, ढाका गोंद 100 ग्राम, मोचरस 250 ग्राम। सॉरी, इसको दोबारा बोलता हूं मैं। हाँ, चोप चीनी 100 ग्राम, ताल मखाने के बीज 100 ग्राम और ढाका गोंद 100 ग्राम और मोचरस 100 ग्राम, इनको पीस करके और 250 ग्राम मिश्री इसमें मिला करके और एक मर्तबान में भर लें। रोजाना सुबह और रात को एक एक दो दो चम्मच खा के ऊपर मलाई या मिश्री मिला हुआ दूध पिए। ये प्रयोग 2 महीना करने से खूब ताकत आती है, कमजोरी दूर होती है और जो जल्दी श्रृंखलित होते हैं वो उनका टाइमिंग बढ़ जाता है। अगला प्रयोग वही प्याज, आधा चम्मच सफ़ेद प्याज का रस, आधा चम्मच शहद और आधा चम्मच मिश्री का पाउडर, ये सुबह शाम लेने से खूब ताकत और वीर्य बढ़ता है। इसके अलावा ढाक के 100 ग्राम गोंद को तवे पर भून लें और 100 ग्राम ताल मखाना को घी में भून लें। इसके बाद बारीक काट कर आधा चम्मच सुबह और शाम को खाने से खूब ताकत बढ़ती है। दोस्तों, मैंने ये कुछ आपको घरेलू टिप्स दिए और बहुत हैं। अब मैं एक आपको प्रयोग बताता हूँ, 5 मिनट लगेंगे। देखो, बहुत आवश्यक हो गया, दीपावली रोज नहीं आती। हम एक जो प्रयोग बताता हूँ उसको समझदार आदमी करे। पहली मेरी शर्त ये है, समझदार आदमी करे। दूसरी बात, एक अच्छे वैद्य की देखरेख के अंदर करे। एकदम फोकट का नुस्खा बताता हूं। और अभी ये जितने नुस्खे बताए हैं ना, इन सबसे टॉप नुस्खा बताता हूं मैं, साधु संतों का फकूं। ये आज के लिए सुरक्षित रखा था मैंने दीपावली के लिए, आपके लिए। सुनो आप, जो मेरा पूरा वीडियो सुनेंगे वो लाभ में रहेंगे, जो नहीं सुनेंगे वो उनकी जाने। हाँ, अब आपको करना क्या है, बहुत सरल नुस्खा, वैद्य की देखरेख में और अपने समझदार आदमी कोई लड़के चलते ही बना लिया तो ये एक जहरीली चीज है जो बताऊंगा, ये प्रयोग ना करें, अपने वैद्य की देख रेख में ही करें। हंड्रेड परसेंट ये आयुर्वेदिक है, लेकिन इसमें आग का प्रयोग है। अब आपको क्या करना है नुस्खे को बनाने के लिए, आग का पेड़ आप जानते हो, आग सब जगह आकड़े, जिसको आकड़ा बोलते हैं, सब जगह आकड़े के पेड़ होते हैं। तो सुबह सुबह ही दो तीन जहां आकड़े के पेड़ होना, तो उसके छोटे से छोटे जो पत्ते हैं, जिनको क्या कहते हैं, कलियां, बड़ा पत्ता एक भी न लें, जो अंकुरित छोटे छोटे इतने इतने पत्ते जो निकलते हैं आगे जाके बड़े होने के लिए, वो सौ पत्ते तोड़ करके अपने रुमाल के अंदर घर आ जाए। रविवार का दिन होना चाहिए, संडे का दिन होना चाहिए। घर आकर के देखो, मेरी बात को ध्यान से सुन लो, घर की गाय का घी आपको पंद्रह सौ रुपए में बिल्कुल बिलोना का घी सामने निकाल के देते हैं, खूब आराम से मिलता है। हमारे यहाँ तो किसी को नहीं मिले तो मैं भिजवा दूंगा, और तो मैं क्या करूं। असली गाय का घी, तो आप आधा किलो गाय का असली घी उसको लोहे की कढ़ाई में डाल करके और मंद आंच पे उसको गरम करें। जब वो थोड़ा सा गरम हो जाए, ऐसे ऐसे करने लगे, तो आपको एक तो चश्मा लगा के बैठना है, बच्चे वहां पास में ना हो और कोई खाद्य सामग्री वहां ना हो। फिर आप जो पत्ते लेके आए हैं सौ, सौ का एक सौ तीन हो जाए, आयुर्वेद में सौ पत्ते लिखे हैं, छोटे छोटे अंकुरित पत्ते, एक एक पत्ता आप डालते जाएं, मतलब यूं मान के चलो कि पांच मिनट के अंदर आप सौ पत्ते कढ़ाई में डालते रहें और चम्मच से उसको हिलाते रहें। जब वो पत्ते हरे के आपको लगे कि भी कत्थे जैसे काले इस तरह के हो गए, बिल्कुल काले भी नहीं, कत्थे जैसे रंग के हो गए, यानी कि भूरापन लेकर के वो आ गए, तो आपको उतार के एक तरफ रख देना है और कुछ नहीं करना। अब आप ठंडा होने के बाद इस घी को बहुत बढ़िया सूती कपड़ा, दूसरा कोई कपड़ा नहीं लेंगे, जरिया नहीं लेंगे, सूती कपड़ा लेंगे। ये, ये सूती कपड़ा, उसको छान लेवें और छान करके और उसको एक कांच की बोतल में रखें, प्लास्टिक की में न रखें। इसके पीछे क्या कारण है फिर बताऊंगा, आज समय नहीं। आपकी दवा तैयार है, ये दोनों काम करेगी। मेरी बात तो ध्यान से सुन लो। ये नुस्खा मैंने आपके लिए रोक के रखा था, लेकिन अब मैं नहीं रोक पाया। मैंने कहा इसको जाहिर कर दे। आपकी दवा तैयार है। वो इस्तेमाल का तरीका, आप बाजार से जो पान खाते हैं ना, ये दो तीन पान बंधवा के, उसमें कोई वो कत्था अरे सुपारी उपारी नहीं, दो तीन पान आप अपने हिसाब से बाजार से ले आए। बंगला खाते हैं या मीठा पान खाते हैं, ले आए। उस पान को सवेरे जब आप दूध पीते हैं, गाय का दूध होना चाहिए, तो उस पान को यूं खोल के और वो जो आपने घी बना रखा है, आक का घी, तो उसको ये जो बड़सा आती है ना कान को साफ करने वाली, इतनी सी रुई लगी हुई, वो उसमें डाल के और उस पान के ऊपर एक अक्स बनाए यूं, या दो बार यूं, दो, सिर्फ दो ही लकीरें खींचनी है आपको। उस बड्स को उसमें डुबो के एक और दो, इससे अधिक नहीं, और शीशी को बंद कर दें। ये पान आप सुबह खाएं और खाने के 20-25 मिनट बाद गाय का दूध पी लें। और रात को इसी तरह सेक्स के एक घंटा पहले, आधी घंटा पहले एक पान इस तरह से खाएं। ये प्रयोग 31 और 41 दिन का प्रयोग है। इस प्रयोग को करते हुए अगर बीच में किसी को अच्छा महसूस नहीं होता है तो वो बंद कर दे या अपने वैद्य की राय लें। ये तो खाने का प्रयोग हुआ, इससे आपका टाइमिंग इतना बढ़ेगा कि आप मुझे याद करोगे बूढ़ा कोई चीज बता के गया है। आपका सिर्फ घी का पैसा लगेगा और एक पैसे का ही खर्चा नहीं है। और घी तो आप अपने पेट में खाएंगे, कोई उसको फेंकेंगे थोड़ी। दूसरा प्रयोग इसी का, रात के वक्त जब आप करो, थोड़ा सा घी एक छोटी इतनी सी डिबिया के अंदर आप डाल लें, थोड़ा सा घी, और अपने लिंग की ऊपर की जो चमड़ी है उसको आगे लेकर के और मुंडी को ढक लें। इस चीज का ध्यान रहे, मुंडी के ऊपर एक बूंद भी नहीं लगनी चाहिए इसकी। इतनी सावधानी का काम है, मात्र दो मिनट के लिए यूँ ढक के पकड़ लें और उसमें अपनी अंगुली डाल के दो मिनट ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर, जो पेनिस की नली है उसके चारों तरफ मात्र दो मिनट के अंदर यूँ मान के चलो कि आप तीन बूंद से ज्यादा उस घी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। ये मसाज हो गई, पान आपने खा ही लिया और आधी पौन घंटे बाद में आप जो भी आपको करना है तो ठीक, न करना है तो ठीक। ये नुस्खा इतनी ताकत बढ़ाता है। अब मैं इसके साथ जो परहेज हैं वो मैं आपको बता देता हूं। आप बिल्कुल खटाई नहीं खा सकते। अगर आपने खटाई खा ली तो शरीर में सोजन आ जाएगी। मैं पहले बोल देता हूं एडवांस में, खटाई नहीं खाएं। खटाई में नींबू भी आ गया, अमचूर आ गई और इमली आ गई। लाइटली आप टमाटर का मौसम है, लाल टमाटर दोपहर में और वो खा सकते हैं। हर तरह का फ्रूट खाएँ और खाएँ। एक तो खटाई से बचें, दूसरा आपका परहेज कि इसके साथ कोई मांस का सेवन न करें, न कोई शराब का सेवन करें। तीसरा, इस नुस्खे को इकतीस दिन लें, फिर उसके बाद में अपने चिकित्सक से परामर्श करें कि मैं आगे इसको लूं नहीं लूं। बाकी इसको दो महीने से अधिक तो लेना ही नहीं है और ये नुस्खा इस मौसम के अंदर अधिक काम करेगा। और जहाँ लोग कहेंगे हमारे यहाँ सर्दी नहीं पड़ती महाराष्ट्र में या और भी ऐसे कहीं स्टेट हैं जहाँ ठंड नहीं होती, तो वो लोग भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन उनको एक तो खटाई से बचना है, एक नशे से बचना है, एक मांस से बचना है और गर्म चीजों के प्रयोग से बचना है। जैसे इतना लहसुन खा लिया और खा लिया, ये खा लिया, कचौरी खा ली, समोसा खा लिया, ये एक तरह से कोर्स है। अगर जो बदपरहेज हो गया है तो मैं पहले से सावधान करता हूँ और बिना चिकित्सक के राय के ये प्रयोग कोई न करें। इसका अगर आप सही तरीके से इस्तेमाल करेंगे तो कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा और गलत तरीके से इस्तेमाल करेंगे तो साइड इफेक्ट ही साइड इफेक्ट है। दोस्तों, दीपावली मनाओ, लक्ष्मी जी की पूजा करो, पटाखे चलाओ और इसके बाद जब आप फ्री हो तब आप इनमें से देखो, जहां तक है सिंपल नुस्खा करो, लेकिन ये आपका दोनों काम करता है। ये जो आपका जो घी है ये आपका दोनों काम करेगा, यानी कि मसाज का भी करेगा और ये भी करेगा, लेकिन इसके अंदर बड़ी सावधानी रखनी है। यूं मान के चलो कि आपको बिखरे हुए टूटे हुए कांच के टुकड़ों के ऊपर पैदल चलना है और खरोंच से बचना है। दोस्तों, खूब आराम से दिवाली मनाइए, मेरी ढेर सारी शुभकामनाएं। और इन बारह महीनों में अगर मैंने किसी का दिल दुखाया हो तो मैं कोटि कोटि क्षमा मांगता हूँ। मैं कोई इतना बड़ा आदमी नहीं, अरे मैं झुक जाता हूँ और तो मैं क्या करूँ आप सबसे। आप मेरे नुस्खों का लाभ उठाएं और आने वाली पीढ़ी भी उनका लाभ उठाएं। इसलिए मैं ये अट्ठाईस उनतीस मिनट का वीडियो आपको कंटिन्यू दे रहा हूं, जबकि औरों के वीडियो दो दो मिनट के आते हैं। Thanks.